साही मेर आज कल देखो कि 20,000 उपे से अंदर वाली रेंज में कुई अच्छ डिवाइस मिली नी रहा है लावा निकां वहीं प्यार पटाका फोड़ेंगे और ले क्या है लावा ब्लेज कर्व अपना यहाँ पे जो कि यार लावा अगनी 2 की तरह एक कर्व डिस्प्ले वाला डिवाइस होने वाला है 5G वाला डिवाइस होने वाला है और मस्त तगडी प्रफॉर्मेंस के साथ यहाँ पर आने वाला है जैसे खोलेंगे उपर रखा हुआ है TPU केस चरुए रोने केस दिया है नीचे रखा है फोन भाई बड़ा स्लिम फील दे रहा है इसको रखते है थोड़ा सा साइड में बागी यहां पर देखो लावा की यह सब होम वाली सर्विस का आपको कार्ड मल जाएगा बागी उसके लावा एक टाइप सी टू टाइप सी वाली आपको चार्जिंग केबल मिल जाती एक काफी चीज करी एंड एक यह क्या है तो आपको एक OTT एडप्टर मलता है या नि इसके अंदर आपको जैक नहीं मिलेगा एडप्टर दिया है अच्छी चीज करी है वही आपको एक सिंकार टूल मिल जाता है एंड आपको एक 33 वाट का वही टाइप सी वाला फास्ट चार्जर वीसी के अंदर मिल जाएगा अब फिनिश में आपको एक ग्लास मिलता है फिंगर्पिंट स्मचे या स्क्रेच इस बहुत ही मिनिमल इसके अंदर विजिबल होते हैं ना के बराबर आपको होंगे इवन जो डिजाइन देखो ना काफी बैठरीन सा लगता है तीन सा अब आपको बैक में कैमरा मोडिल दिख ज जो है जब बैकरी आपको 5000 मिलती है उसके सापसे तो बहुत ही तगड़ा है इवन जो या स्लिम है डिजाइन ना वो भी इसका बहुत ही अच्छा है मतलब इंग्दम पतला आप देखोगे यहाँ इसका डिजाइन आता है हलका है पतला है बड़ा है मज़दार आपको इसके अंदर आपको 3.5M जैक नहीं मिलता है तो द्यान अकना वैसे इन्होंने कर दिया है बॉक्स के अंदर ही लेकिन हां यार इसके अंदर डूल स्पीकर भी मिलते है वो भी डॉल्बी एटमॉस के साथ लाउड़नेस एक नंबर की मुझे इसके अंदर मिली है बहुत ही अगड़े एकदम फाड़ू स्पीकर आपको मिलते हैं यहाँ पर सुनो और लावा के इस कर दो सब्सक्राइब कर दो क्योंकि दिल को बहुत जादा खुशी मिलती है कर दो यार बटन इंदर बटन इंदर होगा कर देना वैसे आदे कूद बात कर रहे थे कर देना वैसे एपको यहाँ पर फुल-SD-प्लस वाली है कर्वड एमुलेट डिस्प्ले यहाँ पर मिलती है बैस्स वगरा देखो पदले आपको मिल जाएंगे कर्स वगरा भी काफी सही आपको यहाँ पर मिल जाते हैं अजी चीज यह हैं इंदिस्पर फिंगर्पिंट के साथ आता है को के द्वारा उसको फिक्स किया जा सकता है लेकिन फिलाल अगर आप 4G कंटेंट भी वाज करोगी डिस्प्ले क्वालिटी काफी अच्छी निकल जाते हैं तो क्वालिटी जो है डिस्प्ले की आपको अच्छी मिल जाएगी वाइड वाइड वाइन जो प्रोटेक्शन है वो इसके अंदर मिलती है लेकिन इसके अंदर कोई प्रीप्लाइड स्क्रीन प्रोटेक्टर नहीं आता है तो वो अलग से आपको बाई जरूर से करना पड़ेगा बागी देखो पीक ब्रैटनेस एट हंड्रेट निर्स तक जाती है अब यह लगाए कॉ की भी बात कर लेते हैं इसके अंदर मियाटक डेमस्टी सेवंटी फिफ्टी वाला जिपसेट मिलता है वही रिपरेंडेड वर्जन डेमस्टी टैन एट्टी वाला आपको मिलेगा यूए फैस थ्री पॉइंट वर्ल की स्टोरिज मिलती है तो री इन राइट पर देखोग 256GB दोनो 8GB के साथ आते हैं तो वो आपको वहाँ पर देखना पड़ेगा SD card slot आपको इसके अंदर नहीं मिलता है जैसे headphone jack नहीं मिलता है और वैसे आपको इसके अंदर NFC का भी support नहीं मिलेगा लेकिन जो performance की बात रहती है वहाँ पर मैं कहुँआ तगड़ा optimization यहाँ पर कर जाता है इवन जो multitasking मैंने देखी है 8GB RAM है बहुत ही सही निकल के आती है मुश्टी सभी F को यह background में यहाँ पर रख लेता है तो उदर भी आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी इवन मैंने gaming भी इसके अंदर करके देखी है BGMI मैंने देखा smooth और extreme unlock आपको मिल जाता है वहाँ पर भी gaming ठीक ठाक से यहाँ पर हो जाती है वैसे gyroscope की भी performance मैं कहूँगा decency है अब यहार curved display है तो उसमें मुझे परसनली तर जोदा मज़ा नहीं आता है gaming में लेकिन हाँ आ अच्छे से आपको मैं कहूँगा यहाँ पर चलता हूँ मिलेगा इवन वही पिया जब मैंने बैटरी भी टेस्ट करी 5000 अमेज बैटरी दी है और gaming के साथ तगड़ा आपको बैटरी बैकप भी मिलता है अराम से आपको 7 आर्स का यह जो बैटरी बैकप है निकालके थोड़ा सा slower ज़रूर से feel हो सकता है वैसे देखो UI की बात करते हैं अब एक चीज यहाँ पर clear cut है इसके अंदर आपको Android 13 out of the box मिलती है एड्स नहीं आएंगे इसके अंदर कोई भी bloat wear आपको फालतु वाले नहीं मिलेंगे तो यह दो चीज तो आपको ज़रूर से clean हो जात हो सकता था वैसे updates होगरा लावर रेगुलर प्रोवाइट करता रहता है लेगिन यह एस Android 13 के साथ फिलहाल मिलेगा देखो features होगरा की बात रही तो आपको app hide करना app को lock करना वैसे सारे features मिल जाएंगे even अगर आपको चुपके से call recording करनी है तो alternate dialer भी आपको इसी के अंदर मि वो चीज़े आपको मिलती है बाकी look देखोगे तो stock android वाला आपको मिल जाता है दिखने में मुझे तो बहुत साही लगता है जादा कोई दिक्कत नहीं है features वगरा भी इन्होंने सब चीज़ डाले है customization भी आपने साब से अलग लग कर सकते हो तो overall UI में मुझे कोई जादा द देखो फोनी का sensor यहां पर बताया तो गया है लेकिन यार cameras उगरा में भी बहुत जादा खास मुझे personally यहां पर फिल नहीं हुआ है device 64 में पिक्सल का में पिक्सल का ultrabite है 2 में पिक्सल का एक और sensor है 32 में पिक्सल का selfie camera है numbers नोट आउट बहुत बड़े हैं लेकिन यह जो images नि तक आपको यहां पर video recording मिल जाएगी थोड़ा सा मैं अगर आपको दोड़ के भी दिखा दूँ तो कुछ इस तरीके की recording आपको यहां पर मलती है और यहां पर आप देख सकते हो कुछ इस तरीके का आपको मिलेगा किस तरीके का adjustment मल रहा है जहुर से बताना इस ताम पर आप recording वगर के मामले में मैं कहुआ है decent सा आपको मिल जाता है stabilization EIS OS के साथ आपको ठीक हाक सी यहां पर मैं कहूंगा मिल जाएगी बहुत जादा खास नहीं है front selfie camera 1080p तक ही limited आपको मिलता है तो यहां पर भी आप देख लो recording जादा overexposed आपको मिलेगी background भी देखो overexposed यहां पर मिल रहा है अगर मैं इस तरीके से चेंज करूँ तो कुछ इस तरीके की आपको यहां पर video recording अल जाएगी I think इधर improvement की थोड़ी जरुद आपको यहां पर ज़रूर से पढ़ेगी और यहां भी देख सकते हो overall average side में मैं काऊंगा video recording वगरा के मामले में मिलता है वैसे जो 8xposed का ultrawide है देखो images वगरा ठीक निकल के आ रहे है colors दुगरा को भी अच्छे से adjust कर ले रहा है जादा darker image नहीं है details दुगरा भी 8xposed के हिसाब से ठीक ठाक से आपको यहां पर मिल जाती है AI mode off करो तो जादा better short निकल के आते हैं थोड़ी सी चीज़े हैं अभी in consistency में आपको मिलेगी I'm sure यह updates से जादा fix हो जाएगा क्योंकि लावागनी 2 के अंदर भी बहुत better किया था इन्हों updates के द्वारा लेकिन images दुगरा अगर आप AI mode के साथ लिखी चूँगे तो अच्छी निया आती है without AI mode कीचो तो देखो details भी ठीक यहाँ पर मुझे लगी colors वगरा भी ठीक ठाक सा manage कर लेता है even HDR वगरा भी आप देखोगे तो बहुत हट तक यहाँ पर अच्छे से manage कर लेगा बस यह यह कि यार अगर कभी-कभी बहुत अच्छे आ जाते हैं कभी-कभी विकार निकल के आते हैं इसको थोड़ा और मैं टेस्ट करता हूँ इन देप उसके बाद इसके बारे में जब फुल रिवीव बनाऊँगा तो आपको वहाँ पर पूरी चीज़े इसके बारे में killer cut बताऊँगा वसे front selfie camera 32 में आप pixels का मिलता तो है outdoor में देखो shots वगरा ठीक निकल क आता है वस टाइब का आपको मिलेगा edge injection भी वड़ा ठीक ठाक समय का हुआ है यहाँ पर मिल जाता है बतलब इतना तो जवर से एक यार cameras के माले में भी highly inconsistent है यहाँ पर इसको इनको fix करने की बहुत ही ज़ादा जरुवत है फिलाहल मैं इतना जरुर से कहूंगा and hopefully I think यार बह better cameras वगेरा मिल जाएंगे लेकिन overall अगभी मैं फिलाल बात करूं जिस price point के अंदर यह आ रहा है ना competition तो इसके आसपास है नहीं कोई लेकिन इनको ना अपने competition को अगर आता भी है kill करने के लिए सबसे पहले cameras में आप improvement करने की ज़रुवत पड़ेगी बागी सारी चीज़े इन्होंने almost overall बहुत अच्छे से sort मेरे इसाब से करके रखी हुई है थोड़ा और वेट कर लेते हैं हो सकता है और विज़ाद बैटर यहाँ पर निकल के आजाए अपडेट शोगे रहा के बाद तो फुल रिवीव भी आपको इसके बारे में बहुत ही जल्दी दूँगा अगर आपको कोई कोशन है किसी के साथ कमपैरिजन देखना चाहती हूँ तो जरूर से कमेंट करके मुझे बताना कि आपको किसके साथ कमपैरिजन इसका देखना है अगर वीडियो बसंद आई है तो लाइक शेयर के होना करें भी मत जाना